Hello students, myself mister Manvinder Singh. आज मैं आपको class 10th के चैप्टर Power Sharing के बारे में बताने जा रहा हूँ। political science का ये चैप्टर है Power Sharing। Power Sharing को चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा हम जनरल सी पढ़-, बातें पढ़ेंगे कि Power Sharing एक्चुअली होती क्या है। किसी चीज़ को हम दूसरे के साथ शेयर करते हैं, ठीक है। और डेमोक्रेसी में या किसी देश में पावर्स जो हैं, रूल्स या रेगुलेशन पावर्स हैं, उसको हम दूसरों के साथ शेयर करना मीन्स क्या है वो आपको मैं चैप्टर में जब स्टार्ट करूँगा तो आपको पूरी तरह से पता चलेगा। मीन्स क्या है, अपनी शक्तियों को किसी दूसरे के साथ बांटना, मतलब दूसरे को भी इक्वल जितना है पावर देना, जितनी हमारे पास है उनको शेयर करना, किसी चीज़ को शेयर करना, ठीक है। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हमें दो कंट्रीज़ के बारे में बताया गया है, जिसमें बेल्जियम और श्रीलंका, दो स्टोरीज दी गई हैं, एक बेल्जियम की और एक श्रीलंका की दी गई हैं। ये आप एन सी ई आर टी बुक्स में आपको पता चल जाएगा इसके बारे में। तो सबसे पहले बेल्जियम के बारे में हम पढ़ेंगे। बेल्जियम क्या है, एक कंट्री है जिसकी पॉपुलेशन ओवर 1 करोड़, ठीक है, 1 करोड़ है, जो हमारी हरियाणा की पॉपुलेशन से भी आधी है। हरियाणा की पॉपुलेशन से भी आधी पॉपुलेशन पूरी कंट्री की है। यहाँ पर पूरी एक स्टेट है हरियाणा, हमारी हरियाणा की पॉपुलेशन से आधी, बिल्कुल 1 करोड़ जो है बेल्जियम की पॉपुलेशन है, ठीक है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लोगे कि पूरे देश में अगर हमारी एक स्टेट जितनी स्टेट से भी आधी पॉपुलेशन है तो क्या होगा। तो ऑल 1 करोड़ पॉपुलेशन है <clears throat> और श्री 1 करोड़ पॉपुलेशन है। और फेल्म इसमें 3 रीजन बताए गए हैं हमें, एक फेल्मिश, एक वेलोनिया और एक बिल्गेंस, ठीक है। तो फेल्मिश रीजन जो है 59% जो लोग हैं वो डच रहते हैं, 59% जो डच स्पीकर्स रहते हैं। वेलोनिया रीजन में 40% जो है फ्रेंच स्पीकर्स रहते हैं और बिलेनी, बिल्गेंस रीजन में जो है 1% जो है जर्मन जो लोग हैं, जर्मन स्पीकर जो है रहते हैं। तो यहाँ से हमें पता चलता सकता है, आपको मेजोरिटी और माइनॉरिटी के बारे में पता है, ठीक है। मेजोरिटी, तो इसमें मेजोरिटी किसकी हुई पूरी कंट्री में, डच की। ये हम पूरी कंट्री के बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ पे पूरी कंट्री में मेजोरिटी किसकी हुई, डच स्पीकर्स की, मतलब डच लोग जो है मेजोरिटी में है। और माइनॉरिटी में कौन है, फ्रेंच पीपल, फ्रेंच जो है, फ्रेंच जो स्पीकर्स हैं वो मेजोर-, मिनॉरिटी में है, ठीक है। और जर्मन जो है 1% है, ये तो ऑब्वियसली मिनॉरिटी में है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने एक कैपिटल सिटी है इनकी, capital city Brussels, capital city Brussels है, जैसे हमारी राजधानी है, ठीक है, कैपिटल सिटी ब्रसेल्स में है। इसमें जो है फ्रेंच है वो है 80%, फ्रेंच कितने हैं हमारे, 80% जो है ये इसमें फ्रेंच लोग रहते हैं, फ्रेंच स्पीकर्स रहते हैं। और 20% कितने हैं हमारे, डच रहते हैं, 20% डच और 80% यहाँ पे फ्रेंच। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे मेजोरिटी में कौन है, दोनों में मेजोरिटी में कौन है, फ्रेंच हम बात किसकी करें, कैपिटल सिटी ब्राज़ील की, मतलब ब्राज़ील में फ्रेंच जो है मेजोरिटी में है, but all over the country ये मिनॉरिटी में है। It means क्या है, यहाँ मेजोरिटी किसकी है ऐसा पूरी स्टेट में, कंट्री में, डच की। डच क्या है 59%, बट कैपिटल सिटी ब्राज़ील में जो डच है वो क्या है, में मिनॉरिटी में है, मतलब उल्टा हो गया, ठीक है। अब क्या है, अब जहाँ पर मेजोरिटी और मिनॉरिटी दो कम्युनिटीज़ होंगी, इनमें कॉन्फ्लिक्ट पैदा होने के चांसेस जो है ज़्यादा होते हैं। अगर मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन जो है मिनॉरिटी के ऊपर अपने दबदबा या अपनी विल, जो उनकी इच्छाएं होती है, कुछ भी होता है, रूल्स होते हैं, रेगुलेशन है, वो मिनॉरिटी के ऊपर ज़बरदस्ती उसको इम्पोज करते हैं, ज़बरदस्ती उसको चीज़, किसी चीज़ को लागू करते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं, जिससे क्या है मिनॉरिटी की जो मिनॉरिटी को मतलब काफ़ी सहना पड़ता है। तो इसलिए कारण क्या है, दोनों में जो है कॉन्फ्लिक्ट पैदा होते हैं, मिनॉरिटी और मेजोरिटी। और यहाँ पे डच और फ्रेंच, दो आपको मैंने बता दिया एथनिक ग्रुप थे, एक थे डच और एक थे फ्रेंच। अब दोनों में कॉन्फ्लिक्ट क्यों पैदा हुए, due to some economic development को लेकर हुए हैं, या बेटर एजुकेशन को लेकर हुए हैं, या इक्वल जॉब्स के लिए हुए हैं, या इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ के लिए हुए हैं। तो इनमें जो है दोनों में जो कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो गए due to some other reason, ठीक है। तो इसलिए क्या है, यहाँ पे मेजोरिटी और मिनॉरिटी को लेकर, शक्तियों को लेकर के हमें भी इक्वल राइट्स या इक्वल अपॉर्चुनिटीज़, बेटर एजुकेशन या इक्वल इकोनॉमिक डेवलपमेंट या इक्वल कोई भी अपॉर्चुनिटी इनको मिलनी चाहिए, उस चीज़ को लेकर दोनों में कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो गए बिकॉज ऑफ मेजोरिटी किसकी थी, फ्लेमिश की पूरी कंट्री में। और फ्लेमिश जो थे वो चाहते थे, डच, डच, डच की मेजोरिटी थी और डच चाहते थे कि उनका पूरी कंट्री में और जहाँ तक कि ब्राज़ील में भी उनका दबदबा, मतलब वो कैपिटल ऊपर, कैपिटल सिटी ब्राज़ील के ऊपर भी जो डच थे वो कंट्रोल करना चाहते थे कि हमारा पूरी कंट्री पे तो है ही, हमारा कैपिटल सिटी ब्राज़ील के ऊपर भी हमारा जो है पूरी तरह से कंट्रोल हो जाए। बट जो फ्रेंच थे वो ये नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि हमें भी इक्वल राइट्स और पूरी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए। ये था हमारा एक पार्ट बेल्जियम का। अब हम सेकंड पार्ट पे आते हैं, दूसरा है श्रीलंका। श्रीलंका में भी ऐसे ही दो ग्रुप थे, एक थे सिन्हाल और दूसरे थे तमिल। सिन्हाल कितने थे, 74%, और जो तमिल थे वो कितने थे, 18%। अब यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि मेजोरिटी ऑफ लोग कौन से हैं, तमिल, जो सिन्हाल स्पीकर्स हैं, मेजोरिटी ऑफ कौन से हैं, सिन्हाल्स, और मिनॉरिटी में कौन है, तमिल। सिन्हाल कितने हैं, 74% और तमिल कितने हैं, 18%। और तमिल में भी दो सब कैटेगरी थी, तमिल्स को भी आगे दो सब कैटेगरी में डिवाइड किया गया, एक थे श्रीलंकन तमिल्स और दूसरे थे इंडियन तमिल्स। श्रीलंकन तमिल्स कौन से, वहाँ के नेटिव, जो वहाँ के बाशिंदे रहने वाले थे उनको थे श्रीलंकन तमिल्स। और दूसरे थे इंडियन तमिल्स। इंडियन तमिल जो बाहर से माइग्रेट होकर वहाँ पे किसी काम के लिए या किसी भी दूसरे रीज़न के लिए वहाँ पे रह रहे थे, तो वो थे इंडियन तमिल्स। और सेवन परसेंट इसमें कुछ लोग थे क्रिश्चियन। यहाँ पे एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो सेवेंटी फोर परसेंट सिन्हाल थे ये बुद्धिस्ट, ज़्यादातर ये बुद्धिस्ट धर्म को मानते थे, मतलब बुद्धिस्ट लोग थे यहाँ पे सिन्हाल में। और तमिल्स में कौन थे? हिंदू, हिंदू और मुसलमान, मुस्लिम्स, मतलब हिंदू और मुस्लिम तमिल्स में आते थे। और सेवेंटी फोर परसेंट जो सिन्हाल थे ये ज़्यादातर बुद्धिस्ट धर्म को मानने वाले थे। और सेवन परसेंट जो क्रिश्चियन थे ये वो थे, तमिल्स भी थे और सिन्हाल, दोनों कम्युनिटी के लोग थे। सेवन परसेंट जो क्रिश्चियन जो धर्म है उसको फॉलो करते थे, ठीक है। अब इसमें क्या है, सिन्हाल जैसे आप मेजोरिटी में देख रहे हो कि सिन्हाल मेजोरिटी में है, तो सिन्हाल कम्युनिटी क्या है कि अपनी पूरी कंट्री के ऊपर इनकी मेजोरिटी है, तो ये पूरी कंट्री के ऊपर अपना कंट्रोल इनका बना हुआ है। और ये तमिल्स की जो विशेज़ हैं, डिज़ायर्स हैं, एस्पिरेशन, उनको दबाने में और अपनी जो मनमर्जी करने में लगी हुई थी, जिसके कारण क्या है दोनों में कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो गए। और कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने के लिए उन्होंने क्या किया, जो है एक इन्होंने मेजोरिटेरियनिज्म का जो है फॉर्मूला अपनाया। इसमें क्या था, मेजोरिटी, मेजोरिटी किसकी थी, सिन्हाल कम्युनिटी की। और सिन्हाल कम्युनिटी वाले लोगों ने क्या किया कि नाइनटीन फोर्टी एट में एक डेमोक्रेटिक जो है इलेक्शन करवाए, डेमोक्रेटिक इलेक्शन करवाए। अब इलेक्शन में आपको पता है, इलेक्शन में आपको पता ही है कि इलेक्शन में जो मेजोरिटी होती है उसी की जो जो गवर्नमेंट है, सरकार है, वो बनती है, ठीक है। इसमें मेजोरिटी किसकी थी, सिन्हाल की। तो सिन्हाल ने नाइनटीन फोर्टी एट में डेमोक्रेटिक इलेक्शन कराए और इलेक्शन में खुद ही जीत गई और खुद ही जो अपनी गवर्नमेंट बना ली, कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया, जो भी है, ठीक है। तो अपनी मनमर्जी जो है करने लगी, पूरे देश के ऊपर तमिल्स के ऊपर अत्याचार होने लगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में इन्होंने एक एक्ट पास किया। एक्ट में जो है इन्होंने अपने बुद्धिस्ट धर्म को ही अपना एक देश का पूरा धर्म बना दिया। तो इससे क्या है, तमिल्स के ऊपर जो है काफ़ी इनके इन्होंने अपना प्रेशर बनाना स्टार्ट कर दिया, इनके ऊपर कंट्रोल बनाना स्टार्ट कर दिया, जिसके चलते हुए दोनों सोशल ग्रुप्स में जो है सिविल वॉर पैदा हो गई। सिविल वॉर जो है पैदा होगी और दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ते गए, जिसका कारण जो है सिविल वॉर होगी, जहाँ पे काफ़ी सारे लोग जो है मारे गए और एक नुकसान हुआ, ठीक है। एक दूसरे के मतलब इनके दोनों में कॉन्फ्लिक्ट जो है दिन ब दिन जो है बढ़ते गए और पूरे देश में एक अशांति का जो वातावरण था, जो है एक डर का वातावरण था, वो पैदा हो गया। डर और शांति का जो वातावरण था, वो एनवायरनमेंट था, वो श्रीलंका में जो पैदा हो गया। ये हमें जो है एक एग्जाम्पल थी। तो इन्होंने मेजोरिटेरियनिज्म का जो है फॉर्मूला अपनाया। बट ऐसी इसमें मेजोरिटी और माइनॉरिटी में दोनों में कॉन्फ्लिक्ट थे, बट इन्होंने ऐसे सोल्व कर लिया कि इन्होंने ये डेमोक्रेटिक इलेक्शन करा दिया, एक्ट पास कर दिया, सिविल वॉर होगी, मतलब पीसफुल बिल्कुल नहीं रहा, ठीक है, यहाँ पे अशांति होगी। और ऐसे ही वैसे मैंने आपको बेल्जियम की एग्जांपल दी, अब वापस बेल्जियम पे आते हैं। तो बेल्जियम में भी ऐसा था माइनॉरिटी और मेजोरिटी, क्या यहाँ पे भी सिविल वॉर हुई? क्या यहाँ पर भी लोगों ने एक दूसरे को मारना काटना या मेजोरिटी वाले माइनॉरिटी के ऊपर दबदबा बनाने लगे, कंट्रोल बनाने लगे, क्या ऐसे भी यहाँ हुआ?
नहीं, ऐसी इसमें जो है बेल्जियम में ऐसा नहीं हुआ। बेल्जियम में क्या किया, एक पीसफुल जो है वे जो मेथड है अपनाया गया, एकोमोडेशन। बेल्जियम में ये अकोमोडेशन का जो है फॉर्मूला अपनाया गया। इन्होंने क्या किया, जो है दो गवर्नमेंट बनाई, एक सेंटर में सेंट्रल गवर्नमेंट और एक थी आपकी कैपिटल सिटी, कैपिटल सिटी ब्राज़ील, ठीक है, कैपिटल सिटी में। इसमें क्या किया इन्होंने, इक्वल रिप्रेजेंटेटिव्स जो है लिए, चाहे वो डच हो चाहे वो फ्रेंच हो, मतलब इक्वल रिप्रेजेंटेटिव दिए इन्होंने, इक्वल जो है इन दोनों में पावर्स जो है डिवाइड की। कैपिटल सेंट्रल में भी, सेंट्रल में डच और फ्रेंच के इक्वल रिप्रेजेंटेटिव दिए, दोनों को बराबर जो है पावर्स दी गई, दोनों में पावर्स को बांटा गया, चाहे वो किसी जॉब्स के लिए हो या किसी रिप्रेजेंटेशन या किसी इकोनॉमिक डेवलपमेंट एजुकेशन के लिए हो, दोनों में जो है इक्वली पावर्स को डिवाइड कर दिया गया और उन्होंने ये पीसफुली मेथड अपनाया ताकि जो कंट्री की डेवलपमेंट हो सके, आर्थिक फ़ायदा हो सके, इनको शांति बनाए रखे, ठीक है। तो मतलब हमारा ओवरऑल ओवरऑल जो था, जो हमारा Power Sharing का था कि हम कंट्री में पावर शेयरिंग क्यों करते हैं, ड्यू टू क्यों करते हैं, due to unity of the country, country की जो है यूनिटी बनी रहे, यूनिटी ऑफ द कंट्री, देश की एकता बनाए रखने के लिए, देश के विकास के लिए, देश में शांति बनाए रखने के लिए हम Power Sharing करते हैं, जैसा कि बेल्जियम में किया गया। Equal representation, equal jobs, equal development, economic aspects जो इनको दिए गए। बट श्रीलंका ने ऐसा नहीं किया, इसमें इन्होंने मेजोरिटिज्म बना अपनाया जिसमें सिविल वॉर हुई, दोनों में काफ़ी नुकसान हुआ, ठीक है। तो ये था पूरे दोनों जो बेल्जियम और श्रीलंका का जो एग्जाम्पल देखिए स्टोरी दी गई थी। होप आपको ये दोनों चीज़ें समझ आ गई, क्योंकि दोनों में से आपको जो सीबीएसई में जो बोर्ड एग्जाम होते हैं इसमें दोनों में से आपको इसके बारे में पूछा जाता है कि कितने परसेंट डच थे, कौन सी कैपिटल सिटी थी, कैपिटल सिटी में कितने परसेंट फ्रेंच थे, कितने परसेंट डच थे, इन्होंने कौन सा वे मेथड अपनाया, इन्होंने श्रीलंका में कौन सा मेथड अपनाया, तमिल्स की दो कौन सी सब कैटेगरीज हैं, मतलब ऐसे जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको क्वेश्चंस भी बताऊंगा कैसे क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर में, तो वो जो है इस चीज़ को दोनों को बताया गया है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे डेमोक्रेसी में, हमारे लोकतांत्रिक राज में जो है Power Sharing कैसे की जाती है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में जो है Power Sharing कैसे होती है। हमारा देश एक जो है लोकतांत्रिक राज है, यहाँ पे लोग राइट टू वोट के द्वारा जो है अपने प्रतिनिधि चुनते हैं और प्रतिनिधि जाके आगे जाके लोगों के बिहाफ के ऊपर जो है अपने जो कोई भी लॉ है, कोई कानून है उसको बनाते हैं, ठीक है। तो डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेसी में जो है Power Sharing कैसे होती है, Power sharing कैसे होती है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि हमें Power Sharing की ज़रूरत की क्यों है, ताकि जो देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सके, देश में पीसफुली जो है वातावरण बना रहे, किसी में चाहे वो सोशल ग्रुप हो, चाहे वो एथनिक ग्रुप हो, चाहे वो कोई कौन सा भी ग्रुप हो, पॉलिटिकल ग्रुप हो, किसी में भी कन्फ्लिक्ट पैदा ना हो, क्योंकि कन्फ्लिक्ट पैदा होगा तो लड़ाई होगी, ठीक है, और लोग लड़ाई के चलते नुकसान होता है, ठीक है। तो इसलिए जो है Power Sharing का जो है मेथड अपनाया गया। अब डेमोक्रेसी में Power Sharing क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, ठीक है, तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे forms of power sharing, forms of power sharing. Power sharing में फॉर्म जो है मेनली, मेनली मैं आपको बता रहा हूँ, मेनली दो तरह की बताई गई है उन्होंने, वैसे और भी होती हैं, दो तरह की बताई गई है। एक उन्होंने बताई गई है हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल Power Sharing और vertical Power Sharing. Horizontal Power Sharing में इन्होंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन है आपका लेजिस्लेटर, सेकंड है आपका एग्जीक्यूटिव और थर्ड है आपका जुडिशरी, ठीक है। लेजिस्लेटर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी ये सेम लेवल पे होते हैं, ये कोई भी ऊपर या नीचे या एक के नीचे एक लेवल नहीं होता। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वर्टिकल Power Sharing में, वर्टिकल Power Sharing में सबसे ऊपर होती है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, उसके बाद आती है आपकी स्टेट गवर्नमेंट और तीसरी होती है आपकी लोकल गवर्नमेंट, तीसरी होती है आपकी लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। इसके ऊपर सबसे ऊपर जो होती है सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, उसके नीचे जो कोऑर्डिनेट उसको देखती है, मतलब उस सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट को देखती है और स्टेट जो है लोकल को देखती है, मतलब एक के ऊपर एक होती है, ठीक है। बट यहाँ पे सेम लेवल पे होते हैं और किसी के पावर पास पावर ज़्यादा या कम नहीं होती। यहाँ पे तो पावर ज़्यादा और कम होती है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ज़्यादा पावर्स होती हैं, ठीक है। किसी मुद्दे को मतलब किसी भी इशू को लेने, फैसला लेने के लिए, डिसीजन लेने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के पावर ज़्यादा होती है, बट यहाँ पे इक्वल्स पावर होती हैं और सेम लेवल पे होते हैं। लेजिस्लेटर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी तीनों में जो है पावर्स को इक्वली डिवाइड किया जाता है और ये एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करती हैं। जैसे लेजिस्लेटर है लॉ मेकिंग बॉडी है, ये कानून को बनाती है, एग्जीक्यूटिव क्या है उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। और तीसरी क्या है जुडिशरी, जुडिशरी क्या है, अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है स्टेट्स में, लोगों में, तो उसको क्या है सोल्व करती हैं, ठीक है। उसके बाद है वर्टिकल Power Sharing में, वर्टिकल Power Sharing में तीन मैंने आपको बताया, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट। ये सेंटर पे कोई इशू तो उसको सोल्व करती हैं, स्टेट पे होती है स्टेट गवर्नमेंट करती है, और लोकल जैसे आपकी नगर पंचायत, नगर पालिका, उसके बाद है आपका पंचायत, ठीक है, म्यूनसिपालिटी, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, ये हो गया आपका लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये थे। और उसके बाद क्या है, Power Sharing की और भी फॉर्म्स थे, जैसे सोशल ग्रुप्स बने होते हैं वहाँ पे पावर शेयर की जाती है, पॉलिटिकल ग्रुप्स की ग्रुप्स होते हैं उसमें पावर शेयर की जाती है। जैसे कोई भी सरकार बनाने के लिए आपको पता है मेजोरिटी ऑफ जो है उसको सीट्स चाहिए होती हैं, पर अगर किसी मेजोरिटी ऑफ सीट्स जो नहीं मिलती है, वो रेशो नहीं मिलती हैं, तो दो जो पॉलिटिकल पार्टी वो आपस में मिलकर एक सरकार बनाती हैं, कोलिएशन गवर्नमेंट जिसको हम बोलते हैं वो बनाती हैं। तो दोनों जो पार्टीज़ हैं, अलग अलग आइडियोलॉजी की पार्टीज़ है, दोनों मिलकर कोलिएशन गवर्नमेंट बनाती हैं, तो उसके लिए वो जो है आपस में पावर को शेयर करती हैं, ठीक है। तो ये सोशल ग्रुप्स में भी पावर शेयर होती है, जैसे हम वुमेंस को जो है रिजर्वेशन दे रहे हैं, किसी इलेक्शन में खड़ा करने के लिए उनको पावर्स दे रहे हैं, जब डिफरेंट ग्रुप्स में पावर शेयर होती है। तो ये था आपका form of power sharing. Mainly आपको C B S E exam में बेल्जियम से रिलेटेड, श्रीलंका से रिलेटेड और फॉर्म ऑफ Power Sharing, जिसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, इसको आपको पढ़ना होगा, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, इससे रिलेटेड जो है आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो thank you very much, hope आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। अगर आपकी कोई इंक्वायरी होगी तो आप मुझे प्लीज़ बताना। हमारे चैनल Evergreen Education Hub को जो है सब्सक्राइब करना मत भूलना और लाइक शेयर करना मत भूलना, और अगर आपकी कोई इंक्वायरी होगी तो आप मुझे प्लीज़ बताना है। Thank you.